नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है टीम इंडिया के पुरु सलामी बल्लेबाज गौतम गंभीर ने बड़ा बयान दिया है गौतम गंभीर ने कहा है कि इस बार भारतिय गेंदबाजों को डेविड वार्नर और स्टीव स्मीथ ज्यादा परिशान नहीं कर पाएंगे और भारतिय गेंदबाज इन दोनों बल्लेबाजों को आसानी से आउट भी कर देंगे गंभीर ने कहा है कि इस बार इन दोनों के होने से भी भारते टीम को फर्क नहीं पड़ेगा गौडतलब है कि टीम इंडिया इस साल दिसंबर में अस्ट्रिलिया दोरे पर जाने वाली है और वहाँ पर टीम इंडिया को चार मैचों की टेस्ट स्रीच खेलनी है इस्टीव स्मीथ को लेकर इसलिए भी बाते होती है क्योंकि लगभग 84 के एवरेज से उन्होंने टेस्ट क्रिकेट में भारत के खिलाफ रन बनाये हैं और जितनी बार उन्होंने भार भारत के खिलाब टेस्ट स्रीच खेली है इसमीथ उस्रीच के लिडिंग रन स्कोरर रहे हैं वातम गंभीर ने आगे बताया कि भारते टीम के पास ऐसे तेज गिनबाज है जो किसी भी टीम को किसी भी परिस्थिती में परिशान कर सकते हैं मुझे पूरी उम्मीद है कि पि अबर की बीच होना है लेकिन कोर्णा वायरस के कारण इस विश्वकप पर काले बादल मंडरार हैं गंभीर ने कहा यह असानी से लिए जाने वाले फैसले नहीं हैं यह सोच समझ कर लिए जाने वाले फैसले हैं मुझे पूरी उम्मीद है कि ICC जल्दी इस पर अपना अपनाईगी यह जरूर है कि वो फैसला लेने से पहले हर किसी को भरौ से मेले आपको बता दे कि भारत में क्रिकेट सुरू करने को लेकर गंभीर ने कहा कि व्यक्तिगात तौर, पर मुझे लगता है कि जब सही समय हो भारत में तभी क्रिकेट सुरू हो जाना चाहिए यह काफी सारी चीजों पर निर्वर्थ करता है मुझे पूरी उम्मीद है कि BCCI सभी कुछ सोच समझ कर इस पर फैसला सुनाएगी इस ख़बर में बसित रही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हो One India Hindi के साथ